Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं सीखे गणित कक्षा छः अभ्यास कार्य पुस्तिका इकाई छः बीजीय व्यंजक। फर्स्ट क्वेश्चन है रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। यहाँ पे बीजीय व्यंजक दिए हैं, यहाँ पे पद दिए हैं और यहाँ पे हमें पदों की संख्या लिखनी है। मतलब इसमें से पहले पद छाट के लिखना है और फिर पदों की संख्या को लिखना है। तो पहला बीजीय व्यंजक है फाइव एक्स प्लस सिक्स, पद है फाइव एक्स और सिक्स, पदों की संख्या कितनी हो गई एक और दो। Three P square Q minus four P Q square plus nine. अब इसमें पद कौन कौन से हैं देखिए, पहला पद है three P square Q, four P Q square और नाइन, तो टोटल कितने पद हो गए three. X square plus six X Y, दो पद हैं इसमें, X square six X Y, तो पदों की संख्या दो। Minus five A plus B C, तो माइनस फाइव ए और बी सी, टोटल पद कितने हो गए दो। टू एक्स स्क्वायर, तो इसमें एक ही पद है टू एक्स स्क्वायर, तो एक। A square minus six A B minus two, तो ए स्क्वायर और सिक्स ए बी और माइनस टू, तो टोटल कितने पद है तीन। फाइव में फाइव है और केवल एक ही पद है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित पदों के संख्यात्मक गुणांक लिखिए। अब ये पद हैं और हमके इसके गुणांक लिखने हैं। देखिए minus two X square Z, इसमें गुणांक क्या है minus two. One by six A X square, तो इसमें one by six. Seven A B square C, तो इसमें गुणांक क्या है seven. Minus two by three A square, तो इसमें गुणांक क्या है minus two by three. Three M N, गुणांक क्या है थ्री। पी क्यू, इसमें गुणांक क्या है one. Minus one by X, तो इसमें गुणांक क्या है माइनस वन। देखिए बच्चों, इसमें कह रहा है समान सजातीय वस्तुओं का मिलान कीजिए। देखिए सेब से हमें सेब को मिलाना है, तितलियों से हमें तितलियों को मिलाना है, बॉक्स से हमें बॉक्स को मिलाना है। एक्स वाई जेड है, यहाँ minus five X Y Z है, तो हम इसे एक्स वाई जेड से मिलाएंगे। ये इस तरह की डिज़ाइन है तो हमें इसी तरह की डिज़ाइन से मिलाना है। ए बी को हम ए बी से मिलाएंगे और ये स्टॉप के साइन को हम स्टॉप के साइन से मिलाएंगे और बेलन को हम बेलन से मिलाएंगे। नेक्स्ट, समान सजातीय व्यंजकों का मिलान कीजिए। देखिए minus two P square Q R, तो हमें इसे ऐसे पद से मिलाना है जिसमें पी स्क्वायर क्यू आर हो। तो देखिए यहाँ पे लिखा है twelve P square Q R, तो हम इसको मिला देंगे। फिर सेवनटीन एम एन, तो हम इसे मिला देंगे फोर एम एन से। Minus fifty six Q P, तो अब हम इसे मिला सकते हैं, पी क्यू और क्यू पी एक ही होता है, फाइव पी क्यू से। फिर है सिक्सटीन एक्स वाई क्यूब, तो अब हम इसे मिला सकते हैं। देखिए यहाँ पे सेवन वाई क्यूब एक्स, आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है बच्चों, तो हम इसे इससे मिला देंगे। फोर ए बी सी, तो हम इसे देखिए मिला देंगे minus two A B C से। नेक्स्ट है बाईस एक्स स्क्वायर जेड, तो हमें इसे मिलाना है, देखिए minus eleven x square Z, तो हम इसे इससे मिला देंगे। माइनस एक्स वाई जेड, तो ये पहले से मिला हुआ है twenty three x Y Z से। फिर माइनस थ्री बी ए, तो अब हम इसे मिला देंगे नाइन ए बी से। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित सारणी को उदाहरण के अनुसार भरिए। चित्र माना थैले में रखी वस्तु की संख्या। अब माना कि थैले में रखी वस्तु की संख्या कुछ है और प्लस कितना, देखिए एक दो तीन, तो माना कि ए है तो ए प्लस थ्री। अब अगर थैले में रखी वस्तुओं की संख्या का मान फाइव हो जाए तो हल उत्तर क्या होगा, फाइव प्लस थ्री यानी एट। इसी तरह यहाँ पे क्या समीकरण बनेगा, ए प्लस सिक्स गाजर है तो ए प्लस सिक्स। अब अगर इसका मान ए का मान थ्री है तो सिक्स प्लस थ्री यानी नाइन। फिर ए प्लस फोर, अगर इसका मान सिक्स है तो सिक्स प्लस फोर यानी टेन। फिर यहाँ पे ए प्लस फिफ्टीन, देखिए फिफ्टीन भिंडियाँ हैं तो अगर इसका मान एट हो जाए तो एट प्लस फिफ्टीन यानी ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित व्यंजकों में पदों की संख्या बताइए। अब देखिए एक एग्जांपल दिया है two x square plus five a b, तो इसमें कितने पद हैं, दो। एक्स वाई जेड इसमें एक ही पद है, x plus y plus z, देखिए इसमें तीन पद हैं क्योंकि एक दो तीन। फिर five p square plus six p q plus seven, इसमें भी एक दो तीन पद हैं तो हम लिखेंगे तीन पद। X square minus y square, इसमें दो पद हैं। Four m n plus three, इसमें भी दो पद हैं। A plus five b minus c, इसमें तीन पद हैं। X square plus x y plus three y square, इसमें तीन पद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है निम्नांकित को सरल कीजिए। X plus y plus x plus y, तो ये हो जाएगा बच्चों, अगर हम इसको ब्रैकेट को खोल दें तो two x plus two y. इसी तरह a minus b minus a plus b, जब हम ब्रैकेट को खोलेंगे तो हमारा क्या आंसर आएगा, minus two b. M plus n plus p minus m bracket में mine m minus n minus p, जब हम इसको ओपन करेंगे तो ये सारे एन और पी प्लस हो जाएगा और एम माइनस में रह जाएगा, तो आंसर आ जाएगा two n plus two p. A square plus two a b plus five plus bracket में three a b minus five a square plus seven. जब हम ब्रैकेट को खोलेंगे तो ये एज इट इज उतर आएगा और माइनस करने के बाद हमारा आंसर आ जाएगा minus four a square plus five a b plus twelve. Minus two x square minus bracket में minus x square plus two x. अब देखिए जब ब्रैकेट ओपन होगा तो ये एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा और ये टू एक्स माइनस हो जाएगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा minus x square minus two x. Five x plus two x minus three, तो जब ये ब्रैकेट ओपन होगा तो ये फाइव और टू जुड़ जाएगा तो हो जाएगा seven x minus three. Next question कह रहा है बीजीय व्यंजक को सरल कीजिए। X माइनस वाई ब्रैकेट में प्लस ब्रैकेट में टू वाई माइनस एक्स, फिर माइनस ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई। जो जब हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे बच्चों तो देखिए हमारा आंसर हो जाएगा x minus y as it हो जाएगा, फिर ये two y plus two y minus x. अब यहाँ पे देखिए निशान चेंज हो जाएंगे क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस है, तो ये प्लस है तो ये माइनस बन जाएगा, माइनस एक्स प्लस वाई। अब देखिए हम सबको जोड़ लेंगे, एक दूसरे के पास ले आएंगे। अब देखिए ये एक्स एक्स है तो ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, तो एक्स माइनस टू एक्स और ये वाई और ये वाई जुड़ जाएगा, plus three y minus y, दोनों को सॉल्व करने पे आएगा देखिए two y minus x. Next देखिए two p q square minus bracket में three p square q square plus bracket में minus five p q square. अब इसको हम ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं तो two p q square minus three p square q square, अब ये प्लस और माइनस मिलके माइनस बन जाएगा फाइव पी क्यू स्क्वायर। अब देखिए ये दोनों सेम डिजिट है तो हम इसको एक पास लाएंगे, two p q square minus five p q square और minus three p square q square. अब इसमें से ये घट जाएगा तो ये हो जाएगा minus three p q square minus three p square q square. Next देखिए फाइव एक्स वाई प्लस बड़े ब्रैकेट में थ्री जेड माइनस मझले ब्रैकेट में टू एक्स माइनस छोटे ब्रैकेट में जेड माइनस फाइव वाई, छोटा ब्रैकेट क्लोज, मझला ब्रैकेट क्लोज और बड़ा ब्रैकेट क्लोज। हमारा फाइव एक्स वाई प्लस बड़े ब्रैकेट में थ्री जेड ऐसे ही रहेगा, माइनस ऐसे ही रहेगा, मझला ब्रैकेट सेम टू सेम रहेगा, टू एक्स। अब देखिए ये हम ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये जेड माइनस बन जाएगा, माइनस जेड और ये plus five y, bracket close. अब हम मझले ब्रैकेट को हटाएंगे नेक्स्ट स्टेप में, फाइव एक्स वाई प्लस बड़ा ब्रैकेट थ्री जेड माइनस, अब देखिए ये माइनस है तो सारे के निशान फिर से चेंज हो जाएंगे, minus two x plus z minus five y. Again अब देखिए यहाँ पे थ्री जेड और जेड है तो ये दोनों जुड़ के फोर जेड हो जाएगा। ओके, फिर हम उतार लेंगे फाइव एक्स वाई, अब ये ब्रैकेट हटाएंगे तो प्लस है तो कोई भी निशान चेंज नहीं होगा, plus four z minus two x minus five y. अब यहाँ पे कोई सजातीय पद नहीं है तो हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे, यहीं पे हमारा क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट देखिए बच्चों, फोर टी क्यूब माइनस बड़े ब्रैकेट में नाइन टी क्यूब माइनस मझले ब्रैकेट में minus five t cube minus छोटे ब्रैकेट में two minus seven t square छोटा bracket close plus six t मझला ब्रैकेट क्लोज बड़ा ब्रैकेट क्लोज। ओके, सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले छोटे ब्रैकेट को हटाते हैं, फोर टी क्यूब माइनस देखिए नाइन टी क्यूब ऐसे ही उतर जाएगा, माइनस फिर मझला bracket same as it is minus five t cube. अब देखिए यहाँ माइनस है तो ये चिन्ह चेंज हो जाएंगे, तो ये टू हो जाएगा minus two plus seven t square और यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस सिक्स टी, मझला ब्रैकेट क्लोज बड़ा ब्रैकेट क्लोज। अब हम मझला ब्रैकेट हटाएंगे, फोर टी क्यूब माइनस बड़े ब्रैकेट में नाइन टी क्यूब, अब ये माइनस है तो ये सारे निशान अंदर के बदल जाएंगे, माइनस प्लस बन जाएगा और प्लस माइनस, तो ये हो जाएगा plus five t cube plus two minus seven t square minus sixty, बड़ा ब्रैकेट क्लोज। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए अब आपको यहाँ पे टी क्यूब मिल रहा है, यहाँ टी क्यूब, तो ये दोनों सजातीय जुड़ जाएंगे, तो नौ पाँच हो जाएगा चौदह टी क्यूब, तो फोर टी क्यूब माइनस चौदह टी क्यूब यानी fourteen t cube plus two minus seven t square minus sixty, ठीक है। फिर नेक्स्ट फोर टी क्यूब, अब हम बड़े ब्रैकेट को हटाएंगे, बाहर माइनस है तो सारे निशान फिर से बदल जाएंगे। Four t cube minus fourteen t cube minus two plus seven t square plus sixty. अब देखिए ये फोर टी क्यूब है माइनस फोर्टीन टी क्यूब है, दोनों सेम है तो ये माइनस हो जाएगा, minus ten t cube plus seven t square plus six t minus two, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई आकृति का परिमाप ज्ञात कीजिए यदि ए बराबर टू और बी बराबर थ्री। तो देखिए यहाँ पे एक भुजा का मान ए प्लस बी दिया है और ये आपका एक वर्ग है, तो वर्ग का परिमाप होता है फोर ए, यानी फोर इंटू भुजा। वर्ग का परिमाप क्या होता है, फोर इंटू भुजा, और यहाँ पे भुजा का मान दिया है ए प्लस बी, तो हो जाएगा four into A plus B. अब ए प्लस बी का मान हम रख देंगे, ए की जगह टू और बी की जगह थ्री, तो फोर इंटू ब्रैकेट में टू प्लस थ्री, तो यानी हो जाएगा फोर इंटू फाइव बराबर हो जाएगा ट्वेंटी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक भुजा का मान, एक भुजा का मान दिया है टू ए माइनस बी। अब ये त्रिभुज है और समबाहु त्रिभुज है, तो इसका जो परिमाप होगा वो होगा थ्री इंटू भुजा। यहाँ भुजा की जगह हम टू ए माइनस बी रख देंगे, तो थ्री ब्रैकेट में टू ए माइनस बी, अब ए की जगह दो रख देंगे और बी की जगह थ्री, तो देखिए थ्री ब्रैकेट में दो गुणे दो ऋण तीन, तो थ्री इंटू ये हो जाएगा चार माइनस तीन यानी एक, तो तीन गुणे एक बराबर तीन। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपका एक आयत दिया है, एक भुजा है ए प्लस बी और दूसरी भुजा है फाइव ए माइनस बी, तो आयत का परिमाप होता है दो लंबाई धन चौड़ाई। तो पहले हम लंबाई और चौड़ाई को यहीं सॉल्व कर लेते हैं। तो ए प्लस बी हो जाएगा आपका दो धन तीन यानी पाँच, फाइव ए माइनस बी हो जाएगा पाँच गुणे दो ऋण तीन यानी दस माइनस तीन यानी सेवन। अब ये मान हम इस सूत्र में रख देंगे तो टू ए प्लस बी यानी यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई है ए और बी, तो टू इंटू फाइव यहाँ से और प्लस सेवन यहाँ से, दूसरी भुजा यहाँ से, तो हो जाएगा आपका सात पाँच बारह, तो बारह दूनी चौबीस, ये हो जाएगा आपका आंसर।